हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो बन जाती है झटपट से और खाने में इतनी स्वादिष्ट कि एक बार आप बना लेंगे तो आपके घर वाले बार बार आपसे यही बनवाएंगे। तो चलिए बना लेते हैं स्वादिष्ट सा ये नाश्ता। इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी सूजी और एक कटोरी मैंने ले लिया है ये टमाटर, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। अब हम इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर काटे हैं और साथ में मैं ले रही हूँ ये एक कटोरी सूजी। इसमें मैं ऐड कर लूँगी थोड़ा सा जीरा, दो हरी मिर्च और साथ ही में मैं इसमें ऐड कर दूँगी आधा चम्मच जिंजर पाउडर। अगर आपके पास अदरक है तो आप एक टुकड़ा अदरक इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास अभी अदरक नहीं था तो मैंने जिंजर पाउडर यूज किया है इसके लिए। और आधा कटोरी मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी और इसे बारीक पीस लूँगी। तो देख लीजिए मैंने इसे पीस लिया है। इस बोल में मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इसमें मैं ऐड कर दूंगी एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर इसका बहुत अच्छा आएगा और चटपटा भी बनेगा। एक चौथाई चम्मच इसमें डाल लिया है मैंने चाट मसाला और आधा चम्मच मैंने इसमें डाल लिया है नमक और थोड़ा सा हरा धनिया मैंने इसमें डाल लिया है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे मिक्स करने के बाद इसमें एक चौथाई चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर मैं इसमें ऐड करूंगी और इसे तुरंत ही हम मिक्स करेंगे और तुरंत ही हम इसे बना लेंगे। तवे पे मैं एक चम्मच ऑयल ले लूँगी और डाल लूँगी इसमें ये बैटर और इसे आराम से फैला देंगे। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, बस इतना ही हम इसे बनाएंगे। और इसके ऊपर मैं एक लीड लगा दूंगी और इसे ढक करके कुक कर लेंगे। पाँच मिनट में इसे ढकूंगी और ढक करके कुक करूंगी। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट बाद ये कुक हो गया है। तो देख लीजिए बिल्कुल शानदार ये जालीदार नाश्ता बन करके तैयार है। ये देख लीजिए अंदर से भी बढ़िया से ये कुक हो गया है। देख लीजिए ये बिल्कुल जालीदार ये बना है, बहुत ही स्वादिष्ट ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। तो देख लीजिए बिल्कुल जालीदार, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो एक और मैं आप लोगों को ऐसे ही बना करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स ये नाश्ता बहुत जल्दी बन जाता है। सुबह सुबह जब भी हम नाश्ता बनाते हैं तो हमेशा हमें यही रहता है कि क्या नाश्ता बनाएं। तो आप सूजी से ये शानदार नाश्ता बना सकते हैं। आप इसे टोमेटो उत्पम भी बोल सकते हैं क्योंकि मैंने इसे इसमें टमाटर यूज किया है। इसमें खट्टा मीठा बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बहुत ही शानदार ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। तो फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। एकदम से झटपट से ये बन जाता है और खाने में बहुत ही शानदार होता है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, मैंने एक और बना करके तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आप ये नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं। काफ़ी स्वादिष्ट ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। थोड़ा सा अलग हो जाता है। डेली एक ही जैसा नाश्ता करके आप बोर हो गए हैं तो आप ये नाश्ता ट्राई कर सकते हैं। दिखने में भी ये बहुत अच्छा लगता है और खाने में उतना ही अच्छा। तो एकदम से सॉफ्ट ये नाश्ता बन कर के तैयार होता है। बिल्कुल जालीदार देख लीजिए, आप इसे गर्मा गर्म परोसिए, गर्मा गर्म खाने में ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो फ्रेंड्स, मैंने देख लीजिए एक कप सूजी के साथ इतना सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लिया है। एक कप सूजी से आप काफ़ी सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे। तो देख लीजिए बिल्कुल सॉफ्ट ये ये नाश्ता बन जाता है। तो देख लीजिए मैंने इसके साथ बनाया है पुदीना और टमाटर की चटनी। तो देख लीजिए पीछे से भी कितना बढ़िया जालीदार बना है और बिल्कुल सॉफ्ट ये नाश्ता बनता है और खाने में बिल्कुल लाजवाब होता है। तो इसमें मैंने टमाटर यूज़ किया है, तो टमाटर का कलर भी बहुत अच्छा आया है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, मैं तो इसे चटनी के साथ खाने वाली हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट ये नाश्ता बनकर के तैयार होता है और बहुत जल्दी ये नाश्ता बन कर के तैयार हो जाता है। दस मिनट में ही आप ये नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप बेल आइकन दबाते हैं तो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस नाश्ते को ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये कैसा बना था। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Bye bye.